नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SarkariDream यूट्यूब चैनल में। जैसे कि मेरे पास बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे थे कि हमारे जो joining letter आया है सीआरपीएफ का, आईटीबीपी का, तो उस joining letter में जो डेट दी गई है उस डेट से पहले ज्वाइनिंग की तो क्या होगा, और जिस दिन हमें डेट को रिपोर्टिंग करने के लिए बोला है उस दिन अगर हम ज्वाइनिंग नहीं करते हैं तो क्या होगा, या उससे एक दिन बाद, दस दिन बाद, एक हफ्ते बाद, एक महीने बाद ज्वाइनिंग करते हैं तो क्या होता है। तो ये सारे क्वेश्चन के आंसर आपको इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीडियो कंप्लीट देखना, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। और ऐसे ही SSC GD के भर्ती के रिलेटेड और भी कुछ क्वेश्चन होंगे तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं उन टॉपिक पर आपको स्पेशल वीडियो बना के दे दूंगा। और आज के इस क्वेश्चन का आंसर भी मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप जिस दिन को आपको रिपोर्टिंग करनी है, ज्वाइनिंग करनी है, उस दिन अगर आप ज्वाइनिंग नहीं करते हो तो क्या होता है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो joining letter आपके सामने दिख रहा है वो है भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल का, और ये है 17 फरवरी 2021 को छोड़ा गया है डिपार्टमेंट के तरफ से। और जो जॉइनिंग डेट है वो 17 मार्च 2021 है, जो कि शिवपुरी मध्य प्रदेश में जो करेरा सेंटर है वहाँ पर रिपोर्टिंग करनी है इस कैंडिडेट को। ठीक है, अब मैं आपको जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जानकारी है वो मैं आपको बता देता हूँ। और ये दूसरा joining letter जो है ये भूपेंद्र सिंह का है, जिनको भी 17 मार्च को ही ज्वाइनिंग है, लेकिन वो है अलवर राजस्थान में। ठीक है, इनके joining letter की जो फ़ोटो है एकदम क्लियर I है, इसमें ही आपको मैं कुछ चीज़ें पढ़ के सुना देता हूँ। ठीक है, भर्ती चिकित्सा बोर्ड का जो मेडिकल के रिगार्डिंग जो क्वेश्चन थे आपके कि एक साल पूरा हो जाने के बाद ट्रेनिंग सेंटर में फिर से मेडिकल होगा, डॉक्यूमेंट्स होगा कि नहीं, तो इसका आंसर है हाँ, आपका एक बार फिर से हल्का फुल्का मेडिकल किया जाएगा ट्रेनिंग सेंटर में। ठीक है, और आपका जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वो भी जमा कर लिया जाएगा, और आपका डॉक्यूमेंट्स वो वेरिफिकेशन भी वहाँ पे होगा और आपका मेडिकल भी होगा। देखिए, मैंने इस क्वेश्चन का भी आंसर आपको इस वीडियो में दे दिया। तो यहाँ पे जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हमारे वीडियो का जो क्वेश्चन था वो मैं आपको इस joining letter के थ्रू बता देता हूँ। ठीक है, जितनी जगह पर मैंने स्क्रॉल किया है वहाँ पर आप मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। ठीक है, जिस कैंडिडेट को ये joining letter आया है आईटीबीपी की तरफ से, जिसको रिपोर्टिंग करनी है अलवर राजस्थान में, उसको ये निर्देश किया गया है और ये सबके लिए है। ठीक है, इसमें बोला गया है कि यदि आप दिनांक 17 मार्च 2021 तक महानिरीक्षक सीटीसी अलवर भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल में रिपोर्ट नहीं करते हैं तो यह नियुक्ति प्रस्ताव निरस्त कर दिया जाएगा। मतलब आप अगर 17 मार्च को अगर ज्वाइनिंग नहीं करते हैं अपने ट्रेनिंग सेंटर पे तो आपका जो ज्वाइनिंग है वो कैंसिल हो जाएगा, आप भर्ती प्रक्रिया से बाहर हो जाएगी, आपकी नौकरी ख़त्म हो जाएगी। मतलब आप एकदम आपसे वो नौकरी छीन ली जाएगी, आपका वो पद नहीं रहेगा। ठीक है, एकदम आसान भाषा में आपको बता दिया। तो जिन भाइयों का ऐसा क्वेश्चन था कि अगर उस डेट को आप ज्वाइनिंग नहीं करते हो तो आपका क्या होगा, तो वो आपकी नौकरी खा जाएंगे। ठीक है, आपकी जो नौकरी है वो जो आपने इतना हासिल किया है तीन साल में, वो एक झटके में कैंसिल हो जाएगा, भर्ती प्रक्रिया से आपको बाहर कर दिया जाएगा, आपकी नौकरी चली जाएगी।
ये उसका आंसर है। एकदम साफ साफ लैंग्वेज में मैंने आपको बता दिया। अब जो भाई ऐसा सोचते हैं कि उनकी भाई की बहन की शादी है, ठीक है, आपकी ज्वाइनिंग के बाद है, या मैं एक महीने बाद ज्वाइनिंग करूँगा, दो महीने बाद ज्वाइनिंग करूँगा, पंद्रह दिन बाद करूँगा या दस दिन बाद करूँगा, ऐसे अगर आपके कुछ मन में क्वेश्चन है तो आप इस वीडियो को देखकर वो जो आपके क्वेश्चन है या उसके जवाब आपको इस वीडियो में मिल गए होंगे। तो आपको बिल्कुल ऐसा नहीं करना है, ठीक है। आपने जो तीन साल मेहनत करके कमाया है, आपका joining letter आपके घर आया है, आपको जिस दिन आपको रिपोर्टिंग करने के लिए बोला है उस दिन आपको रिपोर्टिंग करनी है। उससे एक दिन पहले, दो दिन पहले भी अगर आप रिपोर्टिंग कर देते हो तो भी आपको वहाँ पे ज्वाइनिंग मिल जाती है। अदरवाइज़ आप अगर ज्वाइनिंग से जिस दिन आपकी ज्वाइनिंग है उस दिन भी आप जाते हो तब भी आपकी ज्वाइनिंग हो जाती है, ठीक है। अगर हो सके तो आपकी जिस दिन आपको ज्वाइनिंग के लिए बोला है, मतलब आपको सत्रह मार्च बोला है, तो आपको सत्रह मार्च को ही वहाँ पर सुबह रिपोर्टिंग करनी है, ठीक है। और अगर उससे एक दिन पहले दो दिन कर लेते हो तो भी चलता है, वहाँ पे ले लिया जाता है joining letter देख के। लेकिन अगर आपकी सत्रह मार्च को ज्वाइनिंग है और आप अगर मार्च महीने को पूरा छोड़ के अप्रैल में आते हो, मई में आते हो, तो आपको वहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ऐसा नहीं करना है, ठीक है। एक दो दिन का तो मतलब मैं भी एक दो दिन भी नहीं बता सकता, ठीक है, क्योंकि joining letter में ही एकदम साफ साफ बताया गया है कि आपका यह नियुक्ति प्रस्ताव जो है निरस्त कर दिया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको जिस दिन रिपोर्टिंग है उस दिन आपको रिपोर्टिंग करना है। तो इस वीडियो में मैंने आपके दो क्वेश्चन के, तीन क्वेश्चन के आंसर बता दिए कि मेडिकल और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है कि नहीं, वो भी बता दिया। और आपका जो दूसरा क्वेश्चन था, तीसरा क्वेश्चन था कि अगर जिस दिन रिपोर्टिंग नहीं करते हैं तो क्या होता है, तो वो आपको रिजेक्ट कर दिया जाता है, भर्ती प्रक्रिया से बाहर कर दिया जाता है। तो आई आई होप मैंने दी हुई जानकारी आप इस वीडियो में पूरा समझ गए होंगे। अगर आपके फिर भी कोई क्वेश्चन है, कुछ डाउट है, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कवर कर दूंगा, आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। मैं मिलता हूँ आपको नए और फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।